तो स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आपके पास jio phone next है या कोई और मॉडल है तो किस तरह से आप डुअल सिम सेटअप कर सकते हैं। और यहाँ पे network की सेटिंग भी बताने वाला हूँ, ऑल इन वन वीडियो है। तो सबसे पहले आपको ढक्कन को ओपन कर लेना है और फर्स्ट वाला जो सिम है उसमें आपको कोशिश ये करना है कि jio phone में आपको जियो सिम ही डालना है। तो ये देखो कट नीचे की तरफ है, तो इस तरह से आपको इंसर्ट कर लेना है। इसके बाद ये रहा सेकेंड वाला सिम, सेकेंड वाला सिम भी आपको कुछ इस तरह से इंसर्ट कर लेना है। दोनों सिम इंसर्ट हो चुका है। अब ढक्कन को आपको क्लोज कर देना है। जब सिम लगाओगे ना तो आपको स्क्रीन पे कुछ इस टाइप का पॉपअप दिखेगा। तो यहाँ पे दो सिम लगाओगे तब ये पॉपअप आएगा। तो कौन सा सिम आपका प्राइमरी रहना चाहिए वो आपसे पूछा जाता है। तो आज जैसे कि सिम वन को ही मैं प्राइमरी रखना चाहता हूँ तो ओके कर दूँगा सिंपली, ठीक है। तो प्राइमरी हमारा सेट हो जाएगा। अब यहाँ पे मुझे कुछ सेटिंग करनी होती है, तो सेटिंग पे चले जाना है और सेटिंग पे जाने के बाद network और इंटरनेट पे जाओगे। अब यहाँ पे ना सिम्स का ऑप्शन है, सिम पे जाओगे और यहाँ पे सिम वन है, सिम टू है। तो सिम वन को मैंने प्राइमरी सेट कर दिया था इसलिए वो प्राइमरी चला गया था, और अगर सेट नहीं करते जब भी सिम वन ही प्राइमरी हो जाता आपका। अब देखो यहाँ पे ना पेन का आइकन होता है, पेन का आइकन पे जाओगे तो जैसे कि अभी ये नाम से दिख रहा था, ठीक है, तो मैं इसको जियो पर्सनल कर देता हूँ, ठीक है। तो पर्सनल कर दिया और बाकी यहाँ पे कलर वलर होता है तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। यहाँ पे नंबर होता है तो नंबर अगर देखना है तो ऐसे जाके हमेशा नंबर देख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे अगर जैसे कि सिम एक ही चलाना है तो आप एक सिम को यहाँ पे क्लिक क्लिक करके यस कर दोगे ना तो ये सिम ऑफ हो जाएगा, फिर आपको यहाँ पे टाइप करके ऑन करना पड़ता है, ठीक है। तो अभी मुझे बंद नहीं करना है। अब देखो यहाँ पे ना आपको नीचे में डेटा प्रेफरेंस दिखाता है, तो डेटा प्रेफरेंस पे जाओगे तो जैसे कि ये दूसरा वाला सिम था, ये पहला वाला, तो मैंने डिफ़ॉल्ट सेट किया था, तो जो मेरा डेटा प्रेफरेंस था यहीं से चूज हो गया था, यानी कि मोबाइल डेटा जितना भी खर्च होगा इसी सिम से खर्च होगा। आप चाहो तो सेकंड वाले सिम को भी यहाँ से चूज कर सकते हो, ओके, जिससे भी डेटा खर्च करना चाहते हो। कॉल प्रेफरेंस में अगर जैसे कि बहुत सारे लोग बोलते हैं ना कि यार दो सिम है, तो जब भी कॉल लगाए ना तो आपके पास ऑप्शन आना चाहिए कि सिम वन से करना है या सिम टू से, तो आप आस्क वाला ऑप्शन करोगे। और अगर एक किसी एक नंबर को आप यहाँ पे चूज कर दोगे ना सिम वन या सिम टू में से, जैसे टू को चूज कर देते हो, तो हमेशा जब भी कॉल करोगे ना तो पूछेगा नहीं आपसे, डायरेक्टली सेकंड नंबर से कॉल कर देगा। तो यहाँ पे ऑलवेज आस्क कर दिया मैंने और एसएमएस प्रेफरेंस पे चला जाता हूँ। और यहाँ पे एसएमएस प्रेफरेंस सेम होता है, जब मैसेज सेंड करते हो तो कौन से इससे जाने चाहिए, फर्स्ट से या सेकंड से, तो आप इसको चूज करना पड़ता है, तो आप इस चूज कर ले, लेना कोई भी। अब यहाँ पे देखो मोबाइल डेटा है, अब जो भी यहाँ पे डेटा सेट किए हो जो, जो भी सिम के लिए, यहाँ पे मोबाइल डेटा उस सिम के लिए अप्लीकेबल होता है, है ना। मोबाइल डेटा ऑन कर दोगे तो मोबाइल डेटा यहाँ से आपका ऑन हो जाएगा और वाईफाई से कनेक्टेड रहेगा तो डेटा वाईफाई से खर्च होगा, और वाईफाई जब कमज़ोर हो जाएगा या फिर वाईफाई नहीं चलेगा या फिर बंद होगा तो आपका मोबाइल डेटा से नेट चलना शुरू हो जाएगा ऑटोमेटिक। एक चीज़ बहुत ज़रूरी होता है, रोमिंग को हमेशा ऑन करके रखा करो, क्योंकि इससे ना जब आउट स्टेशन होते हो, जब थोड़ा दूर होते हो अपने एरिया से, तो वहाँ पे ना आपका इंटरनेट स्लो हो जाता है या नहीं चलता है, तो इसको ऑन करके रखना, कोई एक्स्ट्रा पैसा नहीं लगता है, ठीक है।
बाकी यहाँ पे डेटा वार्निंग एंड लिमिट है, यानी कि डेटा लिमिट किस तरह से सेट करोगे तो अलग से वीडियो बना रखी है। डेटा ड्यूरिंग कॉल, अब बहुत सारे लोगों का इशू ये होता है कि यार जब वो कॉल पे होते हैं ना तो उनका व्हाट्सअप पे मैसेज नहीं आ पाता है या फिर नेट नहीं चल पाता है, तो ये वाला सीन चीज़ को ऑन कर लेना, ठीक है। अब इससे होगा क्या कि जैसे मान के चलो पहले वाले sim पे कॉल आ रहा है तो दूसरे वाले sim से उस समय नेट चलना शुरू हो जाएगा और दूसरे वाले पे आएगा तो पहले वाले से चलना शुरू हो जाएगा। इसके लिए दोनों ही मोबाइल में डेटा रहना चाहिए। और देखो यार, आप तो पैक महीने का होता है रिचार्ज, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, इसको ऑन कर लेना, जो भी होगा चल जाएगा। अब यहाँ पे वाईफाई कॉलिंग का ऑप्शन होता है, तो वाईफाई कॉलिंग का ऑप्शन को आप इनेबल करके रखना फर्स्ट sim के लिए। इसी तरह से आप दूसरे sim के लिए भी इनेबल करके रखना। इससे होगा क्या कि जब आप घर से घर में हो और वाईफाई से कनेक्ट कर रखे हो, जैसे कि मैंने कनेक्ट कर रखा है, अभी मैं कॉल करूँगा ना तो जो प्रोसेस होकर के गुजरेगा ना, डायरेक्ट मेरे मोबाइल का जो टावर है वो इसको इस्तेमाल ना करके मेरे वाईफाई के थ्रू कॉल होगी। और ये कोई फ्री नहीं होता है, अगर रिचार्ज होगा तभी कॉल होगा, लेकिन जो network कैपेबिलिटी होगी ना वो इंक्रीज हो जाएगी। इससे हमारी जो कॉल ड्रॉपिंग की समस्या होती है वो ख़त्म हो जाती है। ऑपरेटर वीडियो कॉलिंग का ऑप्शन, जैसे बहुत सारे लोग आपको डायरेक्ट मोबाइल से ही वीडियो कॉल कर रहे होंगे, तो आपके पास डायरेक्ट वीडियो कॉल नहीं आता है या फिर आप नहीं कर पाते हो, ऑप्शन नहीं आता है, तो ये वाला ऑन कर दोगे ना तो डायलर पे ही नंबर डायल करने के साथ डायरेक्ट वीडियो कॉल का ऑप्शन आ जाएगा। तो इसको ऑन करके रखना। इसको दूसरे नाम से भी जानते हैं लोग, इसको फोर जी वोल्ट बोलते हैं। मतलब ये वाला ना वोल्ट का एक तरह से ऑप्शन है, ये वोल्ट ऑन वोल्ट ऑफ, ठीक है। ऑटोमेटिकली सेलेक्ट तो रहने देना। एक्सेस पॉइंट रीनेम को रीसेट करने की ज़रूरत तब पड़ती है, यहाँ से रीसेट हो जाता है, रीसेट करने की ज़रूरत तब पड़ती है जब आपका नेट नहीं चल रहा है। बहुत सारे लोग डालते हैं सिम, नेट नहीं चलता है, तो ऐसा कर लेना, ठीक है। एक बार ये रिस्टोर हो जाए इसके बाद बैक कर देना, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पे हो गया। अब यहाँ पे एक चीज़ और आप नोट कर रहे होगे कि यहाँ पे sim टू की सेटिंग मैंने अभी आपको नहीं बताई है। तो देखो sim टू के लिए जब आप जाओगे ना तो sim टू में देखो बाकी सारी कॉमन सेटिंग होती है, जैसे कि ये वाला जितना भी ये sim टू का सेटिंग है ना, तो sim टू के सेटिंग में भी यही यही चीज़ आपको आएगा, सेम चीज़ मिलता है। और ये, ये जो मोबाइल डेटा रोमिंग ये सब कुछ, बस क्या है कि आपको एक बार यहाँ पे वाईफाई कॉलिंग में चेक कर लेना है, क्योंकि कॉलिंग पे जाओगे तो दोनों का ऑप्शन ऑलरेडी आ जाता है। वीडियो कॉलिंग के ऑप्शन को चेक कर लेना है और ये भी रहने देना है। और एक्सेस पॉइंट नेम जो होगा ना sim टू का अलग होता है, तो sim टू के लिए भी आप सेम चीज़ कर सकते हो, है ना। बाकी सब कुछ आपका सेट हो चुका है, सिमिलर ही करना है। अब आप मोबाइल को चला सकते हो, कॉल करोगे तो आपसे पूछा जाएगा, बाकी आप एसएमएस वगैरह कर सकते हो। कोई दिक्कत होती है तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और डायरेक्टली आपको नेट यहाँ से ऑन ऑफ करने का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ से ऑफ कर सकते हो और यहीं से ऑन कर सकते हो। यहाँ पे अगर होल्ड करके आप रखते हो ना तो डायरेक्टली आप मोबाइल डेटा की सेटिंग पे भी पहुँच जाते हो। तो इतनी सी सेटिंग थी। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।